आपका स्वागत है A2R Village Cafe channel में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं chane ki kachori। तो मैंने पहले चने को रात भर भिगो के रख लिया है, फिर सुबह उठ के उसका पीस लिया है। फिर हम एक कढ़ाई लेंगे, उसको ढक के बाजू में, फिर कढ़ाई को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद उसमें तेल ऐड करेंगे। तेल ऐड करने के बाद उसको गर्म होने देंगे। जब तक आप इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर सकते हो और शेयर भी कर सकते हो। तो हमारा तेल अभी गर्म हो रहा है और गर्म होने से मेरे को एक शायरी याद आई, कुछ नहीं। अब हम डालेंगे मिर्ची। यही थी मेरी शायरी, कुछ नहीं। ऐसा मेरे दोस्त लोग हमेशा मेरे को बोल के चढ़ाते थे कि मैं शायरी मन बोल रहा हूँ और वो लोग यही बोलते थे। तो मैंने इसमें मिर्ची ऐड कर ली, इसको अच्छे से चला ले। चलाने के बाद जो हमने मिक्सचर ऐड किया था उसको उसमें डाल ले। तो मैंने भी ये मिक्सचर डाल लिया है इसमें, अभी बस डाल ही रहा है और ये मैंने डाल लिया है। तो आप इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे और मिलाते रहना है, कभी नहीं रोकना है गाइस हमको। और आप इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, आपका मन होगा तो। तो अच्छे से मिला रहे हम लोग और अच्छे से मिलाएंगे जब तक ये पूरा पक नहीं जाता, जब तक इसको मिलाएंगे। तो अभी भी गाइस पक रहा है, ये पकते जा रहा है। तो अब जब ये पक जाए तो इसमें हमको पहले हल्दी ऐड करनी है, फिर मिर्ची ऐड करनी है, फिर हमको थोड़ी देर उसको रखना है। रखने के बाद इसको में नमक ऐड करना है। तो इन सबको करने के बाद आपको इसको चलाना है अच्छी तरह से। तो मैं चलाता हूँ इसको अच्छी तरह से। अभी भी चल रहा है गाइस। इसको हम लोग को चलाते रहना है पूरे एक मिनट तक बिना रुके, मतलब अच्छे से चला ले। चलाने के बाद ये कुछ ऐसा येलो टाइप का हो जाएगा, तो समझना आपकी ये अच्छे से पक चुका है। तो ये हमारा बैटर तैयार हो चुका है। अब इसको साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए, जब तक हम लोग कचौड़ी की प्रिपरेशन करेंगे। तो मैंने यहाँ पर कचौड़ी आटा ले लिया, आप चाहे तो मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको पहले अच्छी तरह से एक पीस गोल गोल घुमाना है अपने हाथ में। घुमाने के बाद इसको अच्छी तरह से बीच में किसे गड्ढा करना है। गड्ढा करने के बाद जो हमारा मैटर था जिसको हमने तैयार किया था उसको हम उसमें डाल लें। डालने के बाद इसको अच्छी तरह से हम लोग को बंद कर ले, जिससे कुछ भी बाहर ना निकले। और ये हमारी तैयार हो चुकी है कचौड़ी। इसको अच्छे से हम लोग पी पहले इसको रख देंगे कचौड़ी की शेप में। ऐसी हम लोग एक दो जितनी आपको खानी है, आप उतनी बना सकते हैं। तो ये सेम चीज़ मैं ये सारी कचौड़ियों के साथ करूँगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर आटा लिया है, आप चाहे तो उसका मैदा भी यूज़ कर सकते हो। और ये इसमें हमने इसका बैटर डाल के अच्छी तरह से बंद कर लिया है। अभी से ही दिखने में कचौड़ी बहुत लाजवाब दिख रही है। ऐसा लग रहा है कि अभी कच्ची ही खा जाऊँ मैं। तो हम लोग थोड़ा सा तेल गरम होने देंगे, फिर अपनी जो कचौड़ी है उसको हम लोग इसमें डाल लेंगे। तो मैंने कचौड़ी इसमें डाल ली है। और हम लोग को कचौड़ी बनाते समय जो इसकी आँच है उसको मीडियम ही रखना है। अगर हम लोग पूरा हाई रख देंगे तो जो कचौड़ी है वो दो मिनट के अंदर पक तो जाएगी, लेकिन अंदर का पूरा कच्चा ही रहेगा। तो हमको धीमी आंच में इसको पकाते रहना है जब तक ये नहीं पकती है। तो जब तक ये पक रही है, आप इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर सकते हो। और हमारी कचौड़ी पक चुकी है अब तेल में। और देखो ऐसा आने लग गया मीडियम आंच में भी। अब इसको अच्छी तरह से चलाएंगे हम लोग, इसका पूरा तेल उतारेंगे पूरा अच्छे से। अभी इसको थोड़ा सा और पकने देते हैं। तो हमारी कचौड़ी पक चुकी है। तो अब इसको थोड़ा सा तेल निकाल के इसको प्लेट में डाल लेंगे। डालने के बाद हम लोग इसको अच्छी तरह से खा सकते हैं। और हमारी कचौड़ी बन चुकी है। देखिए कितनी लाजवाब दिख रही है। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।